तो इस तरीके से हमारे कॉलम्स को लटकाया जाता है हमारे क्रेन पर और उसके बाद सीधा लेके जाया जाता है और फिर उसके बाद हमारे कॉलम्स को यहां पर लाया जाता है इंस्टॉल किया जाता है फिर की जाती है बोल्टिंग और इस तरीके से खड़ा होता है हमारा बीस्ट्चर